कॉंग्रेस अध्यक्षपद का चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहा है पिक्चर साफ होती दिख रही है पिछले कई दिनों से अध्यक्षपद की दावेदारी को लेकर जो कन्फ्यूशन बनी थी वो अब खत्म होती नज़र आ रही है दरसल राजसान के मुख्यमंतरी अशुक गहलोत ने साफ कर दिया है कि वो अध्यक्षपद का चुनाव लड़ने जा रही है उनके मताबिक राहूल गांधी ने फैसला कर लिया है कि वो अध्यक्षपद की रेश्स में नहीं होंगे इसलिए अब गहलोत ना मांकन दाखिल करेंगे और अध्यक्षपद के लिए अपनी दावेदारी पेश करेंगे अब अशुक गहलोत से जितनी बार भी उनके दावेदारी को लेकर सवाल किया गया उन्होंने यही जवाब दिया था कि राहूल गांधी को मनाने की कोशिश की जाएगी और उसके बाद ही तैह होगा इसके बाद गहलोत 25 सितंबर को राहूल गांधी के साथ केरल में भारत जोडो यात्रा में शामिल हुए इस दोरान राहूल गांधी को आखरी बार मनाने की कोशिश हुए लेकिन राहूल गांधी ने कहा कि इस बार गांधी परिवार के बाहर का ही अध्यक्ष होगा मैंने पहले भी कहा आपको कि एक बाद मुले रिक्ष करनी थी उनको जब सब प्रदिश कांधी के प्रस्ता बाद कर रही कि आपको अध्यक्ष मनना चाहिए तो फिर आप उसी रूप में आप स्विकार कीजिए तो मैंने भी काफी बाद शिर करनी कोशिश करी तो वो इत बात के लिए वो कह रहे हैं हमने एक लाद कर लिया कि एक लाद कोई गांधी फैमेली का वेक्ती हम पुभी बाने को लिए यह उन्हें स्पश क्या दिया है कि मुझे मालूम है कि सब लोग चाहते भी हैं पर मैं उनका सम्मान करता हूँ उनकी बातों का प्रदीश कोंगी कमेडिल परस्ता काश किया काईगरते चाहते हैं तो मेरे दिल में उनके पर दी सम्मान बहुत ज़्यादा है पर एक बार हमने कुछ कारणों से तै के लिए हम लोग इस बार नोन गांधी फैमिली के कोई वच्ती इसके साथ ही गहलोत ने ये भी साफ कर दिया कि वो अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ेंगे और जल्दी नमांकन दाखिल करने के लिए दिन तै करेंगे गहलोत ने कहा कि देश के जो हालात हैं उसके लिए विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है अशो गहलोत ने चुनाव लड़ने के एलान के साथ ये भी साफ कर दिया कि वो राजसान सीएम का पद छोड़ने वाले हैं देड़ तो मैं फिक्स अब जागे करूँगा पर मुझे ये तै है कि मुझे कंटेस्ट करना है पर मैं देखता हूँ ये पार्टी इनर रेमोकेशी की बात है एक नई श्यवाद हम लोग करें सब मिलके और मुझे उम्मीद है कि जो हालाद देश के हैं उसके लिए प्रतिपक्स का मर्बूत होना बहुत ज्योड़ी है उसके लिए हम कोई कसर नहीं चोड़ेंगे तमाम जो हमारे कॉंगेश के साती भी हैं चाह वो कंटेस्ट भी करते हैं तब भी कोई बात नहीं अगर हम चाहेंगे इस चुनाव के परिणाम के बात में हम सब मिलके कैसे कॉंगेश संक्टन को मजबूत करने के लिए ब्लॉक इस्तर पर गांव इस्तर पर जिला इस्तर पर हम मजबूत भी करें और जो विचाथार हमारी है उटको बेश बना करके हम लोग आगे बढ़ें और एक मजबूत प्रतिपक्स की रूप में ओपर का है हम लोग इसके साथ ही एक सवाल होता है कि एक बटी एक पज़ जैसा कि जाएगी या किस तरह है कमांड फैसला करेगा लेके तुम्हें या कोची में खड़ा खड़ाता नहीं कह सकता है यह तो वारे जो जो जन सेकेंट इंचार्ज है मिस्टर जैमाकन वो और कॉंगर्स प्रेजिएंट सोनिया जी वो लोग फैसला करेंगे कि अब मान देजे म अध्यक्र बन रहा हूं तो क्या प्रक्रिया हो माँ पर कब हो प्रक्रिया यह तमाम फैसला करेंगे कुल मिलाकर अशोग गहलोद का अब कॉंग्रेस अध्यक्ष बनना तै माना जा रहा है हाला कि गहलोद के अलावा शशी थरूर मनीश दिवारी और अन्य कुछ नेता भी दावेदारी की रेस में खड़े हैं लेकिन गहलोद को ही सबसे बड़ा दावेदार माना जा रहा है सुत्र के मुताबिक 24 सितंबर को अशोग गहलोद अपना नामांकन दाखिल कर सकते हैं वहीं गहलोद के चुनाव लड़ने के फैसले के साथ ही अब राजिसान में की कौन संभालेगा इसे लेकर भी चर्चा शुरू हो गई है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें वन इंडिया हिंदी के साथ